घुटनों का दर्द आम लोगों की बहुत बड़ी समस्या है। वैसे तो घुटनों का दर्द एक उम्र के बाद ही शुरू होता है, लेकिन आजकल की इस भाग दौड़ भरी ज़िंदगी में घुटनों का दर्द किसी को भी हो सकता है। घुटनों के दर्द के चलते आप अपने आप को अपाहिज सा महसूस करने लगते हैं। इसके कारण आपको कहीं भी जाने में बहुत तकलीफ होती है और आप किसी के पास उठ बैठ भी नहीं सकते हैं। कई लोग तो घुटनों के दर्द का इलाज के चलते हज़ारों रुपयों की दवाई भी खा चुके हैं, लेकिन उन्हें आराम नहीं मिलता। लेकिन क्या कभी आपने सोचा है घुटनों का दर्द होता किस वजह से है? तो नमस्कार, मेरा नाम है दिव्यांशु और आप देख रहे हैं KIA NEWS का खास शो निरोगी भव।
मेरा नाम डॉक्टर विपुल अग्रवाल है। मैं स्वशासी राज्य चिकित्सा महाविद्यालय फिरोजाबाद के अस्थि रोग विभाग में प्रोफेसर और विभागाध्यक्ष के पद पर कार्यरत हूँ। ghutne me dard की सबसे बड़ी जो समस्या है वो है osteoarthritis. पहले ज़माने में ये आमतौर पे साठ, पैंसठ, सत्तर साल से ऊपर के बुज़ुर्गों में देखने को मिलती थी और समय के साथ जैसे गाड़ी के टायर धीरे धीरे घिसने लगते हैं, ऐसे ही तीस, चालीस, पचास वर्ष की अवस्था के कठोर परिश्रम के बाद घुटने की कार्टिलेज जो बीच में गद्दियों का काम करती है घुटने की हड्डियों के बीच में, वो घिसना शुरू हो जाती है। उसकी वजह से हड्डियाँ आपस में घर्षण और उस घर्षण के कारण वो दर्द का शुरुआत और धीरे धीरे वो दर्द स्थायी रूप ले लेता है। शुरू में तो वो ज़मीन से उठकर खड़े होने में या बहुत ज़्यादा दूर चलने में या सीढ़ियाँ चढ़ने उतरने में दिखाई देता है ऐसा दर्द, बट धीरे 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 वो स्थिति विकराल रूप ले लेती है और घुटने इतने ज़्यादा घिस जाते हैं कि बैठे बैठे या सोते सोते लेटे लेटे भी वो दर्द बना रहता है। जीवन शैली में आराम कुछ ज़्यादा ही आ गया। पहले खेतों पर सुबह से शाम तक मेहनत करते थे, हड्डियों की मजबूती, जोड़ों की मजबूती, शुद्ध खान पान, आपको शुद्ध भैंस का दूध, गाय का दूध, हरी सब्जियां, बिना यूरिया मिलावट की खान पीन की चीज़ें उपलब्ध थी, जो कि अब धीरे धीरे विकृतियों के साथ आती जा रही हैं। सब्जियों में कीटनाशकों का प्रयोग, दूध में अक्सर करके मिलावट का पाया जाना, तो ये सब जो है शुद्ध खान पान ना मिलने की वजह से कार्टिलेज और हड्डियों की जो मजबूती है उस पर भी धीरे धीरे फ़र्क पड़ रहा है, इसमें कोई संदेह नहीं है। इसके अलावा चार चार छः छः मंजिलों के घर, ज़मीन उतरी है, पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है, तो जब दूसरी तीसरी मंजिल पर रोज़ सीढ़ियाँ चढ़ेंगे उतरेंगे और उस हिसाब से व्यायाम नहीं होता। हम उपयोग तो कर रहे हैं अपने शरीर का, लेकिन उसको मेंटेन रखने के लिए कुछ नहीं कर पा रहे हैं।
शुरुआत में दर्द नहीं होता, केवल भारीपन का एहसास होता है और उस स्थिति में जब हम उसे osteoarthritis कहते हैं, अगर उस स्थिति में हम काबू कर लें इस पर, तो हमें अपनी जीवन शैली में थोड़ी परिवर्तन करना पड़ेगा। जैसे कि हम ज़मीन पर बैठना बंद कर दें, पालथी मारना बंद कर दें, सीढ़ियाँ बहुत ही आवश्यक होने पर चढ़ें उतरें, बहुत ज़्यादा दूरी पैदल न चलें, जहाँ से आवश्यकता नहीं है वहाँ खड़े ना रहें। किचन में महिलाएं खास तौर पे दिन भर किचन में खड़े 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 खाना बनाती हैं, आजकल स्टैंडिंग किचन है तो बेहतर होगा कि स्टूल या कुर्सी वहाँ रखना, दूध उबल रहा है तो उस समय खड़े रहने की ज़रूरत नहीं है, बैठ के देख सकते हैं दूध को उबलते हुए, जिससे दूध बाहर ना गिर जाए, जैसे उबले बंद कर दें। तो बीच में जहाँ आवश्यकता नहीं है, जो कार्य बैठ के हो सकते हैं वहाँ ऊंचा स्टूल या ऊंची कुर्सी रखकर बैठ के कर सकते हैं। इस तरह के अगर हम अपनी जीवनचर्या में परिवर्तन करें, हम अपने शरीर को आवश्यक जो प्रातःकाल की सैर है, अच्छा भोजन है, ये जीवन शैली के परिवर्तन, अगर इन चीज़ों को अपनाएंगे तो उसी स्टेज पर रुक जाएगा, तेज़ी से आगे की ओर क्षरण यानी कि घुटने का गला, घुटने का घिसना, उसकी स्पीड कम हो जाएगी, तो ज़्यादा लंबे समय तक वही घुटना हमारा साथ बिना दर्द के दे पाएगा। इसमें सबसे बड़ी दिक्कत जो देखने में मैं महसूस करता हूँ वो ये आती है कि मरीज जो है देखने में मरीज नहीं लगता है। अगर हम और आप सामान्य तौर पर उसे बैठा हुआ देखेंगे तो हमें लगेगा अरे इसे तो कोई बीमारी नहीं है, ये तो ठीक है, देखने से नज़र नहीं आता उसका। तो कई बार हम ओवरलुक करते रहते हैं काफ़ी लंबे समय तक, और उन लक्षणों को हम जो छोटे छोटे लक्षण है, एक छोटा सा अब गए केमिस्ट की दुकान से दर्द की गोली ले ली और उससे दर्द में आराम आ गया, चल पड़े। नहीं, दर्द की गोली इसका इलाज नहीं। दर्द की गोली क्षणिक तौर पर दर्द को कम कर देगी और आप उस दिन उसका घुटने का डबल इस्तेमाल कर लेंगे तो और ज़्यादा तेज़ी से डैमेज होगा। और होता क्या है, महीनों लोग इसकी दवाई केमिस्ट से लेकर खाते रहते हैं, ये उचित नहीं है। अगर कभी भी ऐसी कोई दिक्कत हो तो तुरंत अपने निकट निकटतम जो भी अस्थि रोग विशेषज्ञ हो उनकी सलाह लें। पहला बचाव, अगर ये इस तरह की दिक्कत आनी शुरू हो तुरंत चिकित्सक से मिले। नंबर दो, अगर नहीं मिल पा रहे हैं तो ज़मीन पर बैठना बंद कर दें, उबड़ू बैठना बंद कर दें, पालथी मारना बंद कर दें, सीढ़ियाँ कम से कम चढ़ें। अगर फर्स्ट फ्लोर पर रह रहे हैं तो ग्राउंड फ्लोर पर शिफ्ट कर जाए, कोशिश करें कि एक ही फ्लोर पर रहें। अगर फर्स्ट फ्लोर पर रह रहे हैं तो फर्स्ट पर रहें, ग्राउंड पर रह रहे हैं तो ग्राउंड पर। ऊपर नीचे चढ़ने का कार्यक्रम कम से कम रखें, बहुत ज़्यादा दूरी तक पैदल ना चलें, कम से कम जॉगिंग तो बिल्कुल ना करें। अगर घुटनों में आपके दर्द शुरू हो गया तो जॉगिंग आपके घुटनों को नुकसान पहुंचा सकती है, क्योंकि बहुत कंट्रोल और कड़ी सरफेस पर तो कभी भी ना करें, जैसे कि सड़क पर या सीमेंट की सरफेस पर कभी भी रनिंग नहीं करनी चाहिए। हमेशा सॉफ्ट सरफेस पे, घास पर, रेत के मैदान पर, है ना, थोड़ी हल्की गीली मिट्टी पर, ऐसी जगहों पर रनिंग करनी चाहिए। घुटनों के दर्द वालों को तो मैं एडवाइस नहीं करूँगा कि वो रनिंग करें।
स्विमिंग और साइकिलिंग ये तो बड़ी अच्छी एक्सरसाइज है। अब साइकिल का काम कम होता जा रहा है, ज़्यादातर मैं देख रहा हूँ इवन पहले जैसे काफ़ी लोग साइकिलें चलाते थे, अब ज़्यादातर लोग स्कूटर, मोटरसाइकिल और मोटर चलित वाहनों पर शिफ्ट कर गए हैं। तो ऐसे में भी घुटने की एक्सरसाइज प्रॉपर नहीं हो पाती और जब कभी हम ज़्यादा इस्तेमाल उनका करते हैं तो डैमेज होना शुरू हो जाते हैं। तो साइकिलिंग करें, स्विमिंग करें, अपने शरीर को ज़्यादा से ज़्यादा स्वस्थ रखें, अच्छा भोजन लें, हरी सब्जियां खाएं, दूध दही अच्छा लें। अगर हम इन सब चीज़ों का ध्यान रखेंगे तो हमारे घुटने के क्षरण की जो गति है वो निश्चित रूप से कम हो जाएगी। अगर कभी आपको अकस्मात कोई सूजन आ जाए घुटने में या आप नहीं जा पा रहे हो उस समय डॉक्टर के पास, तो पहले दो दिन ठंडे पानी की सिकाई यानी ठंडी सिकाई और उसके बाद गुनगुने पानी की सिकाई करेंगे तो जो ghutne me dard और सूजन की तीव्रता है वो कम हो जाएगी। एक आध दर्द की गोली अगर ज़रूरत पड़े बहुत ज़्यादा तो ओवर द हेड काउंटर पे जो अवेलेबल है, ओ टी सी जिन्हें हम ड्रग्स कहते हैं, ओवर द काउंटर ड्रग्स, उनमें से कोई दवाई ले सकते हैं और उसके बाद शीघ्र शीघ्र अपने निकटस्थ ऑर्थोपेडिक सर्जन को या फिजिशियन को अवश्य दें। एक बार घुटना घिस गया तो ये घिसे हुए टायर की तरह है, या तो रिट्रीडिंग कराएं, उसके ऊपर नई रबर चढ़ाकर उसको इस लायक बनाएं कि वो दोबारा चल जाए कुछ, जिसे हम टोटल knee replacement कहते हैं, या पूरा टायर बदलवा लें, वो भी घुटना बदलने से ही संबंधित है, क्योंकि इसकी कोई ऐसी दवाई नहीं आती कि एक बार अगर ग्रेड थ्री osteoarthritis हो गई या फोर, हालांकि बहुत सारी दवाइयाँ अभी अंडर रिसर्च हैं, उनके लिए प्रयास जारी हैं, लेकिन हम ऐसा नहीं कह सकते इनमें से कोई दवाई इतनी कारगर है कि जो एकदम से दे दें और इसका काम है। तो घुटना बदलना ही एकमात्र उपाय बाद में रह जाता है। हालांकि मैं घुटने बदलता हूँ, लेकिन मैं चाहूँगा कि जनता को कम से कम यह ऑपरेशन कराना पड़े, क्योंकि कोई भी बदली हुई चीज़ अपने नेचुरल का मुकाबला नहीं कर सकती। अगर बहुत मजबूरी आ गई, जैसे rheumatoid arthritis है, हम रोक नहीं सकते, वो हमारे हाथ में नहीं है, वो होना ही होना है, तो उस कंडीशन में घुटने बदलने का हमारे पास उपाय है। इस ऑपरेशन में एक साइड के घुटने badalne me दो से तीन घंटे का समय लगता है अमूमन तौर पे, डिपेंड करता है, अगर कोई बहुत हैवी पेशेंट है या बहुत ख़राब घुटना है तो थोड़ा ज़्यादा भी लग सकता है, अगर स्ट्रेट फॉरवर्ड है तो थोड़े कम समय में भी हो जाता है, डेढ़ दो घंटे से लेके तीन घंटे तक इसमें समय लगता है।
जाहिर है डॉक्टर विपुल अग्रवाल द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी और अगर ये जानकारी आपको पसंद आई है तो इसे दूसरों के साथ शेयर जरूर करें। और हाँ, यह भी बताएं कि अगला शो आप किस बीमारी पर देखना चाहते हैं।